हेलो एवरीवन, तो आप जो ये डिश देख रहे हो गाइस, ये बहुत ही स्पेशल डिश है। ये एक सब्जी है जो कि जुतिया व्रत होता है, उससे एक दिन पहले इसे बनाया जाता है और इसे खाया जाता है। ये खाना बहुत ज़रूरी होता है गाइस। तो चलिए इसे बनाते हैं। इसे बनाने के लिए हमने लिया है ये कंदा और ये सब्जी इसी से बनाई जाती है गाइस। और ये कंदा है और ये नोनी है, इसकी हमने और भी डिशेस बनाई हैं। और ये देखिए गाइस, ये है सतपुतिया, इसको भी ज़रूर डाला जाता है। तो लोग अलग-अलग तरीके से बनाते हैं और हम सबको मिक्स करके एक ही में बनाएंगे। तो इसको बनाने के लिए सबसे पहले हमने इसे छील लिया है satputiye को और इसे हम बारीक काट लेंगे गाइस। तो इसे काटने के बाद अब हम काटेंगे इसमें नोनी। तो ये जो नोनी हमने रखी थी उसे भी हम काट लेते हैं। तो इसे बारीक काट लेंगे। और गाइस ये तीनों की मिक्स सब्जी है। तो इसके बाद हम कंदे को भी काटेंगे। और आपको बता दें गाइस कि इसे छील रहे हैं और इसे काटते वक्त हाथों में बहुत तेज़ खुजली होती है, तो हल्का सा हमने तेल लगा लिया है हाथों में और इसके बाद इसे काटेंगे। तो गाइस देखिए हमने इसे अच्छे से छील लिया है और छीलने के बाद इसे हम देखिए काट रहे हैं। तो अपने हिसाब से आप लोग काट लीजिएगा। हम देखिए हमको जैसे पसंद है वैसे हम इसे काट रहे हैं। वैसे देखने में ये पनीर के क्यूब जैसे दिख रहे हैं। काट कर धोकर हमने इसे निकाल लिया है एक बाउल में। अब इसे हम बनाएंगे। तो हम देखिए सारे सब्जियों को काट लिए, हमने थोड़े से टमाटर भी काटे हैं। और ये देखिए सारी सब्जियां हमारी कट गई हैं। आप देख सकते हो ये बिल्कुल पनीर जैसे दिख रहे होंगे। तो अब कढ़ाई लेंगे और उसमें हम तेल डालेंगे। थोड़ा सा ज़्यादा तेल डालिएगा क्योंकि ये थोड़ा सा तेल ज़्यादा पड़ता है। तो इसमें थोड़ा सा जीरा डालेंगे गाइस, इसमें दो तेज पत्ते डाल लेंगे, थोड़ी सी काली मिर्च और दो तीन लौंग भी डाल लेंगे, एक दालचीनी का टुकड़ा डाल देंगे और दो लाल मिर्च खड़े डाल देंगे सूखे हुए। और लहसुन लिए हैं गाइस हमने, इसे कूट कर हम इसे भी इसमें डाल देंगे। और इसे डालने के बाद गाइस देखिए थोड़ा सा लाल हो रहा है। तो अब इसमें हम डाल रहे हैं बड़ी इलायची और छोटी इलायची खड़ा साबुत, और इसमें अदरक भी डाल देंगे कद्दूकस करके। अब सबको मिक्स करेंगे गाइस। अब ये सुनहला हो रहा है तो अब इसमें हम जो कंदा काटे थे वो डाल देंगे सारे। तो इसमें सारे कंदे को हम डाल देंगे और देख सकते हैं आप इसमें वाइट पानी जैसा निकलता है धोने के बाद भी। तो अब इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेते हैं, भूनेंगे तकरीबन चार पाँच मिनट। भूनने के बाद देखिए ये हल्का सा गोल्डन हो जाते हैं फ्राई हुए जैसे। तो अब इसमें हम सतपुतिया जो काटे हैं उसे डाल लेंगे और इसके बाद हम इसे मिक्स करते हैं। थोड़ा सा चलाएंगे इसे, मीडियम फ्लेम पे ही हम भून रहे हैं इसे गाइज। अब इसमें डालेंगे हम जो नोनी काटे थे, इसे बारीक हमने चॉप किया है, तो ये भी हम इसमें डाल के मिक्स कर लेंगे और मिक्स करते हुए दो तीन मिनट इसे भूनेंगे, जिससे कि ये नोनी है जो गल जाए, हल्के से सब्ज़ी सॉफ्ट हो जाए। तो इसके बाद अब हम इसमें मसाले डालेंगे। तो हमने लिया है थोड़े से हल्दी, थोड़े से धनिया पाउडर लिए हैं हमने, देख सकते हैं आधे चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा। और इसमें गरम मसाला है और इसमें थोड़ा सा लाल मिर्च है और थोड़ा सा हमने कश्मीरी लाल मिर्च भी डाला है, जिससे इसका कलर अच्छा आए। तो अब इन सबको हम मिक्स कर लेंगे गाइस। सबको भूनते हुए ही हम इसमें अब डालेंगे टमाटर, जो हमने काट कर पहले से ही रखे थे, इसे भी हम डालकर अच्छे से भून लेंगे। अब सब सब्जी और मसाले को तकरीबन दो तीन मिनट तक अच्छे से भूनेंगे। मीडियम फ्लेम पे ही हम इसे भूनते हैं। तो देख सकते हैं आप कि सारी सब्जियां हमारी बहुत अच्छे से मसाले में मिल गई है। तो अब इसमें हम डालेंगे नमक। तो हमने स्वाद के अनुसार नमक डाल लिया है गाइस और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम इसमें डालेंगे पानी। तो हमने एक गिलास में पानी लिया है और इसमें डाल देंगे। गाइस थोड़ा सा ज़्यादा ही पानी डालिएगा, हमने दोबारा भी इसमें थोड़ा सा पानी डाला था क्योंकि ये पानी खींचता है। तो अब ढक्कन लगा के गाइस इसे हम पकने के लिए छोड़ देंगे। तो तकरीबन इसे 10-15 मिनट तक मीडियम फ्लेम पे ही पकने देंगे। और हमने बोला था बीच में इसमें थोड़ा सा पानी भी डाल लीजिएगा। तो लीजिए ये पक गए हैं। तो ढक्कन हटाते हैं हम और इसे चेक करते हैं। तो देखिए हमारी सब्जी बनके रेडी हो गई है, ये अच्छी तरह से पक गई है, सारी इसकी सब्जियां भी पक गई है, आपको दिख रही होगी। तो इसे एक बाउल में हम निकाल लेते हैं। ये सब्जी हमारी बन के रेडी है गाइस। तो इसके साथ हम रोटी, चावल और खा सकते हैं गाइस। तो इसे बनाना बहुत ही आसान भी है। तो गाइस ये एक पारंपरिक सब्जी है जिसे हमने मिक्स करके सबको अलग-अलग बनने वाली सब्जी को हमने एक ही में मिक्स करके बनाई है गाइस। तो ये स्वाद में भी बहुत अच्छी बनी है। आपको बताते चले गाइस कि ये जो जुतिया पर्व है इसमें बनने वाली ये सब्जी एक माँ अपने बच्चों के लिए जब व्रत करती है जुतिया तो इसे बनाकर खाती है। तो अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। हर हर महादेव।